दोस्तों जानेंगे इस वीडियो में dydrohope 10 mg tablet के बारे में। जानेंगे भाई ये किस टाइप की दवा आती है, कब इसका यूज करना चाहिए, इसकी कितनी डोज होती है, कितने दिन तक चलती है, कौन कौन सी प्रॉब्लम में ली जाती है। वीडियो पूरा देखिएगा संपूर्ण जानकारी के लिए। दोस्तों dydrohope जो आता है ना, एक ब्रांड आता है कोरोना कंपनी का। करीब करीब आपको पाँच सौ चालीस रुपए के आसपास 10 टेबलेट ये दवाई की दुकान पर मिलती है। इसको गायनकोलॉजिस्ट डॉक्टर प्रिस्क्राइब करते हैं, तो कभी भी सेल्फ यूज नहीं करना है। देखिए ये जो दवा है ना, ये महिलाओं में ही यूज की जाती है, तो कोई भी और कोई भी इसका यूज ना करे, महिला के अलावा और कोई भी पर्सन इसका यूज ना करे। तो बात करते हैं भाई क्यों लेना पड़ता है। तो दोस्तों इसके अंदर जो इंग्रेडिएंट आता है, जो सोल्ट आता है, उसका नाम है dydrogesterone 10 mg। Dydrogesterone एक प्रोजेस्टेरोन हार्मोन की कॉपी होता है। प्रोजेस्टेरोन हार्मोन जो होता है ये एक महिला के अंदर फीमेल हार्मोन होता है, जैसे कि एस्ट्रोजन होता है वैसे ही प्रोजेस्टेरोन होता है। जब प्रोजेस्टेरोन हार्मोन की कमी हो जाती है बॉडी में, तो वहां पर महिलाओं में कई सारी प्रॉब्लम हो सकती है। तो उस प्रॉब्लम को दूर करने के लिए ये दवा dydrogesterone, जो कि प्रोजेस्टेरोन की कॉपी कर कर काम करता है, ये दी जाती है। यानी ए, आप ऐसा मान लो प्रोजेस्टेरोन हार्मोन बाहर से दिया जा रहा है, तो प्रोजेस्टेरोन हार्मोन ही dydrogesterone हार्मोन होता है, जो कि सिंथेटिक होता है। बस इतना ही फर्क है, बाकी काम वैसे ही करता है जैसे प्रोजेस्टेरोन करता है। तो बात करते हैं भाई कहां पर चलती है। तो पहली प्रॉब्लम आती है वुमेन infertility, यानी बांझपन की समस्या, बच्चा नहीं लगना, अंडे फर्टिलाइज नहीं हो पा रहा, प्रेगनेंसी नहीं हो पा रही है, वहां पर डॉक्टर इसको दे सकते हैं, जो कि प्रोजेस्टेरोन की कमी के कारण हो सकता है। तो वहां पर अंडे को फर्टिलाइज करवाती है स्पर्म के साथ और प्रेगनेंसी लाने में मदद करती है, तो वुमेन infertility में चलेगी। दूसरा दोस्तों miscarriage की प्रॉब्लम, यानी गर्भपात की प्रॉब्लम, बच्चा नहीं ठहर पाता है, बच्चा लग तो जाता है लेकिन ठहर नहीं पाता है, या हो सकता है कि दूसरे तीसरे महीने में ब्लीडिंग होने शुरू हो गई हो, ऐसा लग रहा है कि बच्चा निकल जाएगा, तो वहां पर दे सकते हैं। या ये भी हो सकता है कुछ महिलाओं में ऐसा हो चुका है पहले भी, बच्चा निकल चुका है, तो वापस ऐसा ना हो जाए तो भी डॉक्टर दे सकते हैं। यानी बच्चे को रोकने के लिए ये चलाई जाती है। ये उसमें थोड़ी लंबी चल सकती है, छठे महीने तक, सातवें महीने महीने तक, आठवें महीने तक, इस तरह से वहाँ पर थोड़ी लंबी भी चल सकती है और दूसरे तीसरे महीने से स्टार्ट भी हो सकती है। तो वहाँ पर चलती है बच्चे को ठहराने के लिए, जो गर्भाशय होती होते हैं उसकी परत को मोटाई देने के लिए, जिससे कि बच्चा ठहर जाए, तो वहाँ पर काम करती है। तीसरा दोस्तों पीएमएस प्रॉब्लम, यानी प्री मेंस्ट्रुअल सिंड्रोम। ये एक्चुअली पीरियड से संबंधित प्रॉब्लम होती है। जब पीरियड आता है तो उससे आने से पहले और आने के बाद महिलाओं में कमर दर्द, पेट दर्द, चिड़चिड़ापन, हार्मोन चेंज, तो वहाँ पर ये प्रॉब्लम होती है। पीएमएस प्रॉब्लम में ये सिम्टम आते हैं।
तो उस प्रॉब्लम में भी चलती है। या दोस्तों एंड्रियोमेट्रिसिस प्रॉब्लम, एंड्रियोमेट्रिसिस प्रॉब्लम के अंदर एक्चुअली होता है कि जो ओवरी होती है उसके चारों ओर बाहर की तरफ टिश्यूज बन जाते हैं, जिसके कारण भी महिलाओं में कंसीव करने में प्रॉब्लम होती है, यानी वहाँ पर प्रेगनेंसी नहीं हो पाती, तो उस कंडीशन में चलती है। उसके कारण महिला को कब्ज रहेगा या सेक्स करते टाइम दर्द होगा या चिड़चिड़ापन होगा, कमर दर्द होगा, यानी कई सारी सिम्टम होते हैं, एंड्रोमेट्रिसिस प्रॉब्लम कहते हैं, तो उस प्रॉब्लम में चलती है। या दोस्तों पीरियड इरेगुलर रहते हैं, आगे पीछे रहते हैं, रुक जाते हैं, टाइमली नहीं आ पाते हैं, तो वहाँ पर बैलेंस करने के लिए भी पीरियड की प्रॉब्लम में चलाई जा सकती है। इनके अलावा भी काम आती है, तो कई सारी प्रॉब्लम में काम आ सकती है। बात करते हैं भाई डोज के बारे में। तो इसकी जो डोज होती है, पहले तो अपने डॉक्टर के अकॉर्डिंग लेना चाहिए, उन्होंने कितना डोज दिया है वो सबसे बेस्ट होता है। और इसकी जो डोज है ना, वो एक टेबलेट से लेके दिन में तीन टेबलेट भी हो सकती है, यानी एक टेबलेट रात को या एक सुबह एक शाम, या एक सुबह एक दोपहर एक शाम, दिन में तीन बार तक भी दी जा सकती है। तो डिपेंड करता है आपको किस टाइप की प्रॉब्लम है, उसके अकॉर्डिंग चलाई जाती है, डॉक्टर की सलाह से लेना चाहिए। साइड इफेक्ट भी होते हैं दोस्तों इस टेबलेट के, जैसे कि ब्रेस्ट पेन हो सकता है महिलाओं में, विजाइनल ब्लीडिंग हो सकती है, हेडेक हो सकता है, माइग्रेन हो सकता है, नोजिया वोमिटिंग होना, ये थोड़े बहुत साइड इफेक्ट कर सकती है। ज़्यादा अगर हो जाए तो डॉक्टर को बताना चाहिए। अगर सावधानी की बात करूं तो इस टेबलेट की बस सावधानी यही है, जितना डॉक्टर ने कहा है उतना लीजिएगा, डॉक्टर की सलाह से लीजिएगा, महिला के अलावा और कोई भी व्यक्ति इसका यूज़ ना करे, ट्रीटमेंट पूरा लेना चाहिए, बस यही इसकी सावधानी है। तो दोस्तों संपूर्ण रिव्यू था, यहाँ से वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।